साथियों, हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था कि यहाँ ज़ादातर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं। दुनिया के कई बड़े विक्सित देशों में आज भी वैक्चिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है। लेकिन भारत के लोगों ने सौ करोड वैक्चिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है। साथियों किसी अभियान में जब सबका प्रयास सबका प्रयास जुड़ जाता है तो परणाम अदभूत ही होते हैं। हमने महामारी के खलाब देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत बनाया। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाया। देश ने अपनी एक जुड़ता को उर्जा देने के लिए ताली थाली बजाई दीए जलाए। तब कुछ लोगों ने कहा था कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी। लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी। सामोहिक शक्ति का जागरण दिखा। इसी ताकत ने कोवीड वैक्सिनेशन में आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुंचाया है। कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का आकड़ा पार किया है। यह बहुत बड़ा सामर्त है। प्रबंद का उशल है। टेक्नलोजी का बहतरी निस्तमान है जो आज बड़े बड़े देशों के पास भी नहीं है। साथियों भारत का पूरा वैक्सिनेशन प्रोग्राम विज्यान की कोख में जन्मा है। वैज्यानिक आधारों पर पंपा है। और वैज्यानिक तरीकों से चारों दिशाओं में पहुचा है। हम सभी के लिए गर्व करने की बात है कि भारत का पूरा वैक्सिनेशन प्रोग्रेम साइन्स बॉन, साइन्स डिवन और साइन्स बेज रहा है। वैक्सिन बनने से पहले और वैक्सिन लगने तक इस पूरे अभ्यान में हर जगह साइन्स और साइन्टिफिक एप्रोच शामिल रही है। हमारे सामने चुनवती मैनुफेक्टरिंग को लेकर भी थी, प्रोडक्शन को स्केल अप करने की भी थी, इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी आबादी, उसके बाद अलग अलग राज्यों में, दूर दराज इलाकों में, समय से वैक्सिन पहुंचाना, ये भी किसी भागी कारे से कम नहीं था, लेकिन वैज्यानित तौर तरीकों और नए नए इनोवेशन से, देश ने इस चुनोतियों के समाधान तला से, और साधन स्पीड से, संसाधनों को बढ़ाया गया, किस राज्य को कितनी वैक्सिन कब मिलनी चाहिए, किस इलाके में कितनी वैक्सिन पहुंचनी चाहिए, इसके लिए भी वैज्यानिक फॉर्मिले के तहट काम हुआ, हमारे देश ने कोविन प्लेटफॉर्म की जो व्यवस्ता बनाई है, वो भी विश्व में आकरस्ण का केंद्र है, भारत में बने कोविन प्लेटफॉर्म ने, न केवल आम लोगों को सहुलियत दी, बलकि हमारे मेडिकल स्टाप के काम को भी आसान बनाया, साथियों, आज चारों तरफ एक विश्वास हैं, उत्सा है, उमंग है, समाज से लेकर एकोनामी, हम हर तत्प्रे पर देखें हैं, आप्टिमिजम, आप्टिमिजम, आप्टिमिजम में ही नजाराता है, एक्सपर्ट्स और देश-विदेश की अनेक एजन्सी भारत की अर्थिववस्ता को लेकर, बहुत सकारात्मग है, आज भारतिय कंपनियों में, न सिर्फ रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट आ रहा है, बलकि युवाओं के लिए, रोजगार के नए आउसर भी बन रहे हैं, स्टार्ट अप्स में, रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट के साथ ही, रिकॉर्ड स्टार्ट अप्स युनिकॉन बन रहे हैं, हाउसिंग सेक्टर में भी नई उर्जा दिख रही हैं, पिछले महिनों में किये गए, कई सारे रिफॉर्म्स, कई सारे इनिशेटिव, गती शक्ती से लेकर नई ड्रॉन पॉरिसी तक, भारत की अर्थवबस्ता को और तेजी से आगे बढ़ाने में बड़ी भुमी का निभाएंगे,